Hello friends, कैसे हैं आप? आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैंने एक बहुत ही डिफरेंट सी चीज़ लाई हूँ जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ bread का halwa. जी हाँ, बिल्कुल सही सुना, bread का halwa. तो चलिए दिखाते हैं अपनी कुकिंग का जलवा और बनाते हैं bread का टेस्टी सा halwa. इसके लिए ना मैंने दो bread लिए और अब मैं इसको मिक्सी में बारीक पीस लूँगी। तो चलिए दोस्तों, bread का halwa बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने है ना कढ़ाई रखी है गैस पर। हमारी कढ़ाई गर्म हो रही है। कढ़ाई के गर्म होने पर मैं इसमें दो चम्मच घी डालूँगी। bread के हलवे में है ना बहुत ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं रहती, लेकिन अगर आपको ज़्यादा घी का टेस्ट पसंद है तो आप डाल सकते हैं। और देखिए अभी है ना घी गर्म हो रहा है। अब मैंने जो मिक्सर में है ना bread का पाउडर बारीक पीसा था वो मैं इसके अंदर मिक्स कर दूँगी। ये लीजिए, मैंने bread का पाउडर घी के अंदर मिक्स कर दिया है। अब मैं इसको कंटिन्यू चलाती रहूँगी। तीन से चार मिनट में है ना ये halwa बन के रेडी हो जाता है और तीन चार मिनट तक है ना इसको लगातार चलाना पड़ता है, नहीं तो फिर क्या ये जलने का डर रहता है। और मीडियम फ्लेम पे इसको बनाना है। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही फटाफट बनने वाला halwa है। कभी-कभी मीठा खाने का मन करता है और अपने सोचे कि अपने को मीठा खाना है, तब तक तो ये halwa बन के रेडी हो जाता है। आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और पता है ये ना गर्म भी अच्छा लगता है और ठंडा भी अच्छा लगता है। वैसे मैं ना गर्म खाना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, लेकिन कभी-कभी बच जाता है और इसको फ्रिज में रख देते हैं ना, और अगले दिन भी जब इसको खाते हैं तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। मैंने इसके लिए brown bread लिया है, आप चाहे तो वाइट bread भी ले सकते हैं। ये देखिए इसका कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है। अब बस ये बनने ही वाला है। कभी भी है ना बच्चों का मन हो, मीठा खाने का मन हो, घर में गेस्ट आ जाए तो उनको कुछ मीठा खिलाना हो, तो bread तो घर में सबके पास ही होती है। ये बड़ा जल्दी बन जाता है। ये देखिए हमारे ना bread का पाउडर सीख चुका है। अब बस मैंने आधा गिलास दूध लिया है, वो मैं इसके अंदर मिक्स कर दूंगी। इसमें पानी नहीं डालना है, ये वाले हलवे में दूध ही डाला जाता है। दूध डाल के इसको लगातार चलाना है जब तक कि पूरा दूध सूख ना जाए। बस अभी इसके अंदर अपने को केवल चीनी डालनी है। आप इसमें ना ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। मतलब मेरे को बिना ड्राई फ्रूट के halwa ज़्यादा पसंद है, लेकिन अगर आपको पसंद हो तो आप बारीक काट के बादाम डाल सकते हैं। ये देखिए दूध पूरा सूख चुका है। अब मैं इसके अंदर चीनी डाल रही हूँ। मैंने चार चम्मच के करीब चीनी ली है।
इसमें ना ज़्यादा मीठा करने की इसको ज़रूरत नहीं होती इस हलवे को, क्योंकि bread में भी ऑलरेडी मिठास होती है। तो कम मीठे का बहुत tasty halwa बनता है और बहुत ही जल्दी बनता है। जब भी आप बनाओ, मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना। मैंने स्टार्टिंग में घी डाला था, आप चाहो तो बनने के बाद भी लास्ट में थोड़ा घी डाल सकते हैं। ये देखिए, halwa बन के रेडी हो चुका है। अब मैं इसको ना, आपको ना बाउल में डाल के भी दिखाती हूँ। पूरा दूध सूख चुका है। अब बस बाउल में डाल के गर्मा गर्म सबको सर्व कीजिए। ये देखिए हमारा halwa कितना टेस्टी लग रहा है और एकदम तैयार है। बताइएगा ज़रूर कि कैसा बना है और कलर भी देखिए कितना मस्त आया है।